नमस्कार साथियों, एक बार फिर से स्वागत है the India news के अंदर। दोस्तों, आप सभी के लिए लेकर आ चुके हैं गोवा विधानसभा चुनाव की कुछ अपडेट्स और महाजनता सर्वे। दोस्तों, हम जनता सर्वे के बारे में बात करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर और गोवा के अंदर TMC BJP को बड़ी टक्कर देने की कोशिश करेगी। दोस्तों, यहाँ पर गोवा पर TMC की नजर विधानसभा चुनाव से पहले कांग्रेस शिवसेना के कई नेताओं ममता बनर्जी की पार्टी में हुए शामिल। दोस्तों, यहाँ पर अगले साल यानी 2022 में होने वाले गोवा विधानसभा चुनाव से पहले कांग्रेस में कई नेता ममता बनर्जी की तृणमूल कांग्रेस TMC में शामिल हो गए हैं। दोस्तों, आप सभी को बता दें कि तृणमूल कांग्रेस पार्टी लगातार BJP को टक्कर देने के लिए अपनी पैर फैला रही है। पर दोस्तों, यहाँ पर अगले साल विधानसभा चुनाव से पहले गोवा कांग्रेस कई नेता ममता बनर्जी की तृणमूल कांग्रेस पार्टी में शामिल हो गए हैं। तृणमूल कांग्रेस पार्टी ने गोवा इकाई के नेताओं का स्वागत किया है। बुधवार को उत्तरी गोवा कांग्रेस सेवा दल के प्रमुख उल्हास वासनकर अपने समर्थकों और कुछ सामाजिक कार्यकर्ताओं के साथ TMC में शामिल हो गए। उनके अलावा कांग्रेस महिला विंग के पूर्व महासचिव प्रिया राठौड़ भी तृणमूल कांग्रेस में शामिल हो चुकी हैं। इससे पहले गोवा के पूर्व मुख्यमंत्री और पूर्व कांग्रेस नेता लुइजिन्हो फेलेरियो भी TMC का दामन थाम लिया है। ममता बनर्जी ने के नेतृत्व वाली तृणमूल कांग्रेस ने पोड़ा से शिवसेना के प्रखंड अध्यक्ष विनोद बोरकर का भी पार्टी में स्वागत किया है। पणजी में पार्टी के कार्यालय में आयोजित एक कार्यालय के बोरकर के साथ कई अन्य लोग TMC में शामिल हुए। इस पर विशेष के मुताबिक इस कार्यक्रम में पश्चिम बंगाल सरकार के मंत्री मानस राजन भूनिया और goa TMC नेता मारियो पिटो और विजय पाई ने शामिल हुए थे। दोस्तों, आगे की अपडेट भी जानेंगे, उससे पहले अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से नीचे चैनल को नीचे लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर ले। जानते हैं पूरी अपडेट क्या है। गोवा के पूर्व मुख्यमंत्री लुइजिन्हो फेलेरियो ने उनतीस सितंबर को कोलकाता में अपने समर्थकों के साथ तृणमूल कांग्रेस में शामिल हुए थे। मौके पर फेलेरियो ने विभाजनकारी और फांसीवादी ताकतों के खिलाफ गोवा के लोगों के लड़ाई लड़ने की बात कही थी। इसके अलावा उन्होंने इस साल की शुरुआत में ही पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव में भाजपा को हराने के लिए पश्चिम बंगाल सीएम और TMC सुप्रीमो ममता बनर्जी की सराहना की थी। गोवा में 2017 के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस ने 40 फीसदी सदन में सबसे अधिक 17 सीट जीती थी। इस चुनाव में भाजपा को 13 सीटें मिली थी। हालांकि कांग्रेस को पछाड़ते हुए BJP ने क्षेत्रीय दलों के साथ गठबंधन कर वरिष्ठ नेता मनोहर पर्रिकर के नेतृत्व में सरकार बनाई थी। इस बार आम आदमी पार्टी के साथ शिवसेना TMC भी चुनाव लड़ने के लिए ऐलान कर चुकी है। अभी हाल ही में आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोग और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने गोवा सरकार बनाने के बाद ही 300 यूनिट तक मुफ्त बिजली और स्थानीय लोगों के लिए 80 प्रतिशत नौकरियां घोषित की है। वही दोस्तों, इसी के साथ एक अपडेट और निकल कर आ रही है, उसके बारे में जान लेते हैं। यहाँ पर आम आदमी पार्टी में शामिल हुए गोवा के पूर्व deputy CM Dayanand Narvekar. आगामी गोवा चुनाव में आम आदमी पार्टी ने अपनी ताकत झोंक दी है। गोवा के रण में आम आदमी पार्टी जमकर मेहनत करने लगी है, हुई है। इसके साथ ही अब उनका दायरा भी बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। बुधवार को गोवा के पूर्व उप मुख्यमंत्री दयानंद नार्वेकर आम आदमी पार्टी में शामिल हो गए हैं, जिसकी जानकारी आम आदमी पार्टी के ट्विटर अकाउंट से दी गई है। ट्विटर पर एक फोटो शेयर की गई जिसमें आम आदमी संयोजन और दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल दयानंद नार्कोटिक और आपके पटका पहनकर पार्टी में स्वागत करते हुए दिखाई दे रहे थे। वहीं आम आदमी पार्टी में शामिल होने पर पूर्व डिप्टी सीएम ने बताया कि मेरे पास कई पार्टियों के प्रस्ताव थे, लेकिन मैंने एक ऐसी पार्टी चुनने का फैसला किया जिसे गैर भ्रष्ट, गैर विवादास्पद और लोगों के मुद्दों को आगे ले जाने का। नार्वेकर ने कहा कि आम आदमी 20 से 25 वर्षीय क्षेत्रों में अच्छी उपस्थिति आप गोवा में खुद को कांग्रेस और भाजपा के विकल्प के तौर पर पेश कर रही है। नार्वेकर ने कहा कि जब वे आपके राष्ट्रीय संयोजन और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल से मिले तो उन्हें अपनी सरकार की उपलब्धियों के बारे में जानकारी आश्चर्य हुआ। उन्होंने कहा कि पार्टी का राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अच्छा नाम है। इधर आप में शामिल होने के पहले ही उनके रिकॉर्ड पर नजर डाले तो उनका अतीत भ्रष्टाचार के आरोपों से दूषित रहे हैं। नार्वेकर अतीत में आम आदमी पार्टी के अंदर उथल पुथल मचा दी है। उन पर 2002 में भारत और ऑस्ट्रेलिया के एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच के लिए नकली टिकट छापने और बेचने के लिए गोवा क्रिकेट एजेंसियों ने अध्यक्ष के रूप में अपने पद का दुरुपयोग करने का आरोप लगाया था। उन पर धोखाधड़ी और भ्रष्टाचार के आरोप में केस दर्ज किए गए हैं और उन्हें गिरफ्तार किया गया था। 2009 और 2012 के बीच भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने उपाध्यक्ष के रूप में कार्य करने वाले नार्वेकर पर गोवा के प्रमुख डोना पाउला इलाके में रियल एस्टेट फार्मों का IT park स्थित करने के लिए अधिग्रहित सरकारी भूमि को सौंपने का भी आरोप लगाया गया था। हालांकि बाद में इस परियोजना को रद्द कर दिया गया। उन्होंने घोटालों में किसी भी तरह की संलिप्तता का इनकार करते हुए कहा कि उन्हें कभी दोषी नहीं ठहराया गया है। इससे पहले दोस्तों हम एक और बड़ी अपडेट के बारे में जाना है, उससे पहले हम जान लेते हैं आज का opinion poll क्या होगा। दोस्तों यहाँ पर देखा जाए तो हम शुरुआत करेंगे नॉर्थ गोवा की चौदह विधानसभा सीटों से। पर दोस्तों यहाँ पर शुरुआती चौदह विधानसभा सीटों में देखा जाए तो BJP यहाँ पर चार सीटों का बहुमत हासिल कर सकती है, जबकि दोस्तों यहाँ पर अच्छी खासी लीड है BJP के साथ। और, और देखा जाए तो शुरुआत में चौदह सीटों में से कांग्रेस पार्टी पांच सीटों की लीड हासिल कर सकती है, जो कि दोस्तों यहाँ पर बड़ी लीड सामने निकल कर आ सकती है। और यहाँ पर देखा जाए तो साथ ही यहाँ पर आम आदमी पार्टी को भी यहाँ पर तीन सीटों का पक्का बहुमत मिलता हुआ दिखाई दे रहा है, जो कि दोस्तों यहाँ पर जीत का दायरा भी तय कर सकता है। और यहाँ पर अदर पार्टी खाते में भी दो सीटों का दायरा जाता हुआ दिखाई दे रहा है। पर दोस्तों इसी के साथ हम अगले जिले के बारे में बात कर ले दोस्तों यहाँ पर साउथ गोवा की छब्बीस विधानसभा सीटें और छब्बीस विधानसभा सीटों में दोस्तों देखा जाए तो यहाँ पर BJP के खाते में पंद्रह सीटों का बड़ा बहुमत जमा हो सकता है, जो कि दोस्तों यहाँ पर जीत का फुल बहुमत है। पर दोस्तों यहाँ पर कांग्रेस खाते में भी दस सीटों का बड़ा बहुमत जमा होता हुआ दिखाई दे रहा है, जो कि दोस्तों यहाँ पर काफी बड़ी लीड है। और यहाँ पर आम आदमी पार्टी एक सीट हासिल कर सकती है, जो कि दोस्तों यहाँ पर अदर पार्टी खाते में बिल्कुल जीरो सीट है। पर दोस्तों यहाँ पर गोवा की हम चालीस में चालीस के बारे में बात कर चुके हैं और चालीस सीटों में दोस्तों यहाँ पर देखा जाए जनता की पसंदीदा टीम BJP एक बार फिर से उन्नीस सीटों के साथ उभर सकती है और यहाँ पर जीत का दायरा तय कर सकती है और यहाँ पर विधानसभा सरकार बना सकती है। पर दोस्तों यहाँ पर कांग्रेस को पिछली बार में दो सीटें कम मिल सकती है, पिछली बार सत्रह मिली थी, इस बार पंद्रह सीटें ही हासिल हो सकती है और आम आदमी पार्टी को चार तो यहाँ पर अदर पार्टी खाते में दो सीटें जा सकती हैं। पर दोस्तों इसी के साथ हम लास्ट एंड फाइनल अपडेट भी जान लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर गोवा में दो हज़ार बाईस के चुनाव को लेकर गठबंधन पर बातचीत तेज, लेकिन कांग्रेस बेपरवाह नजर आ रहा है। दो हज़ार सत्रह के कांग्रेस सबसे बड़ी पार्टी तौर पर उभर कर सामने आई थी, बावजूद भी गोवा में सरकार बनाने में भाजपा से पिछड़ गई थी। इससे सबसे बड़ी वजह यह है कि उनके अन्य पार्टियों और निर्दलियों के साथ कोई गठबंधन नहीं किया था। विधानसभा चुनाव में अब जबकि पांच महीने से ही कम समय बाकी है, तब गोवा के चुनाव गठबंधन के लिए विभिन्न पार्टियों के एक दूसरे के साथ संपर्क साधने और नेताओं के बाद कैमरों के बैठक करना शुरू कर दी है। हालांकि प्रमुख विपक्ष दल कांग्रेस इस सबसे पीछे नजर आ रहा है। पार्टी ने तो खुद औपचारिक तौर पर किसी क्षेत्रीय दल के साथ गठबंधन के लिए कोई वार्ता शुरू नहीं की है। सार्वजनिक रूप से ऐसा कोई प्रस्ताव दिया है कि और नहीं अन्य दलों के ऐसे किसी संदेश पर कोई प्रक्रिया भी नहीं दी है। गोवा के कांग्रेस अध्यक्ष गिरीश चोडनकर ने प्रतिष्ठित को बताया कि हमारे नेता पी चिदम्बरम और दिनेश गुंडू राव गोवा के ब्लॉक पर स्तर पर दौड़ कर रहे हैं। दोस्तों आखिरकार गोवा के अंदर किसकी बनेगी सरकार और भी अपडेट जानेंगे। उससे पहले अभी तक चैनल को नीचे लाल बटन दबा के सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से नीचे लाल बटन दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लें। दोस्तों इस समय आपको opinion poll, जनता सर्वे और गोवा विधानसभा चुनाव संबंधी तमाम जानकारी हमारे इसी चैनल the India news के ऊपर मिलती रहेगी। जानने के लिए अभी कभी सब्सक्राइब करें।